आज के इस महत्व पूर्णकार के मुपस्तित करनाटका के गवर्नर स्री मुख्यमंत्री स्री रक्षा मंत्री राजनाज स्रीजी, मंत्री मंडल के मेरे अन्य सदस्य, देश विदेश से आए, डिफेंस मिनिस्टर्स, इंडिस्ट्री के सम्मानित प्रतिनी धी, अन्य सभी महानुभाव, देवी और सज्यनों, मैं एरो इंडिया के रोमान्चक पलों का गवा बन रहे, सभी साथ्यों का विनंदन करता हूँ, बंगलोरू का अस्मान और नए भारत के सामर्त का साक्षी बन रहा है, बंगलोरू का अस्मान आज इस बात की गवाई दे रहा है, कि नई उचाई, नए भारत की सच्चाई है, आजदेश नई उचाईयों को छूपी रहा है, और उन्हें पार भी कर रहा है, साथियों, एरो इंडिया का यायोजन भारत के बढ़ते हुए सामर्त का उधारण है, इसमें दुनिया के करीब सोथ देशों की मौझूद की होना दिखाता है, कि भारत पर पूरे विश्व का विश्वास कितना बढ़ गया है, देश विदेश के साथ सो से अधिक एग्जिबिटर्स इसमें अपनी भागी दारी कर रहे हैं। इसने अब तक के पुराने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिये हैं। इसमें भारत के MSMS भी हैं, स्वदेशी स्टार्ट अप भी हैं और दुनिया की जानी वानी कम्पनिया भी हैं। यानि Aero India की theme, the runway to a billion opportunities जमीन से लेकर आकास तक हर तरब नजर आ रही हैं। मेरी कामरा है, आत्मंदिर बर होते हैं भारत की ये ताकत ऐसे ही बढ़ती रहें। साथियों, यहां Aero India के साथ ही, defense ministers, conclave और CEO's route table इसका भी आयोजन किया जा रहा है। दुनिया के विभिन्द देशों की सह भागिता, CEO's की सक्रिय भागिजारी, Aero India के global potential को और बढ़ाने में मदद करेगी। ये मित्र देशों के साथ भारत की विश्वसलिय भागिजारी को आगे लाए जाने का भी एक माध्यम बनेगा। मैं सभी इनिशेटिव के लिए डिफेंस मिनिस्ट्री और इनिस्ट्री के साथियों का अभिनंदर करता हूँ। साथियों, Aero India एक और वज़त से बहुत खास है। ये करनाटका जैसे भारत के टेकनलोजी और टेकनलोजी की दुनिया में जिसके महारत है, एडवांस है, ऐसे राज्य करनाटका में हो रहा है। इससे Aero Space और Defense में नए आउसर पैदा होंगे। इससे करनाटका के युवाओं के लिए नए संभावना एक खुलेगी। मैं करनाटका के युवाओं से भी आवहन करता हूँ। टेकनलोजी को फिल में आपको जो महारत हासिल है, उसे रक्षाक्षेत्र में देश की ताकत बनाईए। आप इन आउसरों से जादा से जादा जुड़ेंगे, तो Defense में नए इनोवेशन का रास्ता खुलेगा। साथ क्यों, जब कोई देश नई सोच, नई एप्रोच के साथ आगे बढ़ता है, तो उसकी व्यवस्ताएं भी नई सोच के हिसाब से ड़नने लगती है। Aero India का ये आयोजन, आज नए भारत की नई एप्रोच को भी रिफ्लक करता है। एक समय था, जब इसे केवल एक शो या एक प्रकार से सेल्प इंडिया की एक विंडो भर माना जाता था। बीते वर्षों में देश ने इसे इस परसेप्शन को भी बढ़ला है। आज Aero India केवल एक शो नहीं है, ये इंडिया की स्ट्रेंथ भी है। आज ये इंडियन डिफेंस इंडिस्ट्री के स्कोप को भी फोकस करता और सेल्फ कॉन्फिडन्स को भी फोकस करता है। ऐसा इसलिए क्योंकि आज दुनिया की डिफेंस कप्रियों के लिए भारत केवल एक मार्केटी नहीं है, भारत आज एक potential defense partner भी है, ये partnership उन देशों के साथ भी है, जो defense sector में काफी आगे है। जो देश अपनी रक्षा जरुरतों के लिए एक बरोसे बंद साथी तलात रहें भारत उनके लिए भी एक बहतर पार्टर बनकर आज उभर रहा है। हमारी टेकनलोजी इन देशों के लिए कॉस्ट इफेक्टिव भी है और क्रेडिबल भी है। हमारी यहां बेस्ट इनोविशन भी बिलेगा और ओनेस्ट इंटेंट भी आपके सामने मौझूद है। साथियों हमारी यहां कहा जाता है प्रत्यक्षम किम प्रमानम अर्थात प्रत्यक्ष को प्रमान की आवशक्ता नहीं होती। आज भारत की संभावनाओं का भारत के सामर्थ का प्रमान हमारी सफलताएं दे रही है। आज आकास में गर्जना करते तेजस फाइटर फ्लेंट्स मेकिन इंडिया के सामर्थ का प्रमान है। आज हिंद मासागर में मुस्तेज एरकाप केरियर आइनेस विकरान मेकिन इंडिया के विस्तार का प्रमान है। गुजरात के बड़दा में C-295 की manufacturing facility हो या तुमकुर में HL के helicopter unit हो। यह आत्मंदिर भर भारत का वो बढ़ता सामर्थ हैं जिसने भारत के साथ साथ विश्व के लिए नए विकल्प और बहतर आउसर जुड़े हैं। 21 सदी का नया भारत अब ना कोई मोका खोएगा और ना ही अपनी महनत में कोई कमी रखेगा। हम कमर कस चुके हैं। हम reforms का रास्ते पर हर सेक्टर में revolution ला रहे हैं। जो देश दसकों से सबसे बड़ा defense importer था वो अब दुनिया के 75 देशों को defense equipment एक्सपोर्ट कर रहा है। बीते पांच वर्सों में देश का निर्यात छे गुना बड़ा है। 2021-22 में हमने अब तक के record पंदरा 1.5 billion dollar से ज़्यादा के एक्सपोर्ट को उस आंकड़ों को हमने पार कर लिया है। Friends, आप भी जानते हैं कि defense एक ऐसा ख्षित्र हैं जिसकी technology को, जिसकी market को और जिसके business को सबसे complicated मना जाता है। इसके बावजुद भारत ने बीते 8-9 साल के भीतर भीतर अपने हाँ defense sector का कल कर दिया है। इसलिए हम इसे अभी केवल एक शरुवात मानते हैं। हमारा लक्ष है कि 2024-25 तक हम export के इस आंकड़े को देड़ बिलियन से बना कर पांच बिलियन डॉलर तक ले जाएंगे। इस दोरान कियेगे प्रयास भारत के लिए एक launch pad की तरह काम करेंगे। अब यहां से भारत दुनिया के सब्चे बड़ा defense manufacturing देशों में शामिल होने के लिए तेजी से कदम बढ़ाएगा। और इसमें हमारे private sector और इन्वेस्टर्स की महत्वप्रण भूमिका रहने वाली है। आज मैं भारत के private sector से आवान करूंगा कि जादा से जादा भारत के defense sector में इन्वेस्ट करें। भारत में defense sector में आपका हर investment भारत के अलावा दुनिया के अनेक देशों में एक प्रकारते आपका व्यापार कारोबार के नए रास्ते बनाएगा। नए संभावनाए नए अवसर सामने हैं। भारत का private sector को इस समय को जाने नहीं देना चाहिए। साथियों अमरित काल का भारत एक fighter pilot के तरह आगे बढ़ रहा है। एक ऐसा देश जिससे उचाईया छुने से डर नहीं लगता। जो सबसे उची उडान भरना के लिए उत्साहित है। आज का भारत तेज सोचता है, दूर की सोचता है और तुरंद फैसले लेता है। ठीक वैसे ही जैसे आकास से उडान भरने वाला एक fighter pilot करता है। और सबसे महत्वण बाद भारत की रप्तार चाहे जितनी तेज हो, चाहे वो कितनी भी उचाई पर क्यों न हो, वो हमेशा अपनी जडों से जुडा रहता है। उसे हमेशा ग्राउंड सिचुएशन की जानकारी रहती है। यही तो हमारे pilot भी करते हैं, एरो इंडिया की गगन बेदी घरजना में भी भारत के रिफार्म, परफार्म और ट्रांस्पोर्ट की गुंज है। आज भारत में जैसी निरनायक सरकार है, जैसी स्थाई नितियां है, नितियों में जैसी साप नियत है, वो अभुत्पुर्व है। हर सक्ट इंवेस्टर को भारत में बने इस सपोर्टिव माहोल का खूब लाप उठाना चाहिए। आप भी देख रहे हैं कि इस आप डूइंग बिजनेस के जिशा में भारत में किये ये रिफॉर्म की जर्दा आज पूरी दुनिया में हो रही है। हमने ग्लोबल इनवेस्टमेंट और इनियन इनवेशन के अनुकुल माहोल बनाने के लिए हमने कई कदम उठाये हैं। भारत के डिफेंज सेक्टर में फॉर्ण डार के इनवेस्टमेंट को मंजूरी देने के नियमों को आसान बनाया गया है। अब कई सेक्टर में FDI को आटोमाटिक रूट से मंजूरी मिली है। हमने उठ्योगों को लाइसस देने की उप्रक्रिया को सरल बनाया है। उसकी वेलिटिटी बढ़ाई है ताकि उन्हें एक ही प्रोसेस को बार बार नर्दोराना पड़े। अब दस बारा दिन पहले भारत का जो बजेट आया है। उसमें मैनुफेक्टेनिंग कंपरियों को मिलने वाले टेक्ट बेनिफिट को भी बढ़ाया गया है। इसका फाइदा डिफेंस सेक्टर से जुड़ी कंपरियों को भी होने वाला है। साथियों जहां डिमांड भी हो, कैपिबिलिटी भी हो और एक्सपिरियंस भी हो, नेच्रल प्रिंसिपल कहता है कि वहां इंडिस्ट्री दीनों दीन और आगे बढ़ेगी। मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ कि भारत में डिफेंस सेक्टर को मजबूती देने का सिलसला आगे और भी तेजगती से बढ़ेगा। हमें साथ मिलकर इस दिशा में आगे बढ़ना है। मुझे भी स्वास है आने वाले समय में हम एरो इंडिया के और भी भव्य और सांदार आयोजन के गवा बनेंगे। इसलिके साथ आप सभी का एक बार फिर बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। और आप सब को अनेक अनेक शुप कामनाय देता हूँ। भारत माता की जये।